ज़िंदगी को आसान नहीं, बस खुद को मजबूत बनाना पड़ता है। सही समय कभी नहीं आता, बस समय को सही बनाना पड़ता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 3 फरवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलता रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी मित्रों के साथ जो भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। वीडियो को लास्ट तक देखा करें, एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है सभी एग्जाम्स के लिए। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विश्व वेटलैंड्स दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों विश्व वेटलैंड्स दिवस मनाया जाता है ये 2 फरवरी को, ठीक है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों यह 2 फरवरी को 1971 को विश्व के अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्र भूमि यानी वेटलैंड्स के संरक्षण के लिए रामसर कन्वेंशन पर ईरान के शहर रामसर में हस्ताक्षर की वर्षगांठ का यह प्रतीक है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि विश्व वेटलैंड्स दिवस 2019 का अंतर्राष्ट्रीय थीम क्या है? Wetlands and climate change. Theme याद रखिएगा इसकी अंतर्राष्ट्रीय theme wetlands and climate change. और आपको बता दें कि विश्व वेटलैंड्स दिवस पहली बार 1997 में मनाया गया था, ठीक है, उन्नीस सौ संतानवे में। तो विश्व वेटलैंड्स दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 2 फरवरी को, ठीक है, आप याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट दोस्तों, किस राज्य ने द बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट श्रेणी के तहत 29 जनवरी को स्वच्छ भारत यात्रा पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है दोस्तों तमिलनाडु, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों तमिलनाडु ने द बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट श्रेणी के तहत 29 जनवरी 2019 को स्वच्छ भारत यात्रा पुरस्कार जीता है। और आपको बता दें कि मदुरई और शिवकाशी को भी द बेस्ट परफॉर्मिंग सिटी के रूप में मान्यता दी गई है। द बेस्ट परफॉर्मिंग सिटी के रूप में किसको दी गई है? मदुरई और शिवकाशी को। आपको बता दें कि भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण ने अक्टूबर 2018 से जनवरी 2019 तक महात्मा गांधी की 150वीं जयंती मनाने के लिए स्वच्छ भारत यात्रा का आयोजन किया था। ठीक है, तो किस राज्य ने द बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट श्रेणी के तहत 29 जनवरी को स्वच्छ भारत यात्रा पुरस्कार जीता है? तमिलनाडु। आप याद रखेंगे। अगर ये इस वीडियो से आपको मदद मिलती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर करें। आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है। तो आज का टारगेट लाइक्स है 15,000। फटाफट वीडियो को लाइक करके अपना प्यार और सपोर्ट और ज़रूर दिखाएं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत सरकार ने किसको 29 जनवरी को मालदीव में भारत का राजदूत नियुक्त किया है? तो ये किया है दोस्तों सुजय सुधीर को, ठीक है, सुजय सुधीर है, यहाँ पे मिस्टेक हो गई दोस्तों, टाइपिंग मिस्टेक, ठीक है, आप याद रखेंगे सुजय सुधीर, ठीक है, सुजय सुधीर को नियुक्त किया गया है। देखिए दोस्तों भारत सरकार ने वरिष्ठ राजनयिक सुजय सुधीर को 29 जनवरी को मालदीव में भारत का राजदूत नियुक्त किया है। और वह दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे बैच के भारतीय विदेश सेवा आईएफएस यानी इंडियन फॉरेन सर्विस ऑफिसर हैं। वर्तमान में पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय में संयुक्त सचिव ज्वाइंट सेक्रेटरी के रूप में कार्य कर रहे हैं। देखिए दोस्तों भारत सरकार ने विजय सिंह चौहान को बुर्किना फासो में भारत का राजदूत नियुक्त किया, ठीक है।
तो आप याद रखेंगे, भारत सरकार ने 29 जनवरी को मालदीव में भारत का राजदूत किसको नियुक्त किया है? सुजय सुधीर को, ठीक है, ऑप्शन बी सुजय सुधीर। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, इस वीडियो को शेयर जरूर करें अपने सभी मित्रों के साथ, जितने भी आपके पास व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप है, फेसबुक स्टडी ग्रुप है, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करके सभी की मदद करें, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत कहाँ से 6 फरवरी 2019 को अपने संचार उपग्रह जी सैट थर्टी वन लॉन्च करेगा? तो ये करेगा फ्रेंच गुयाना से, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि भारत 6 फरवरी को फ्रेंच गुयाना से अपने संचार उपग्रह जी सैट थर्टी वन लॉन्च करेगा और उपग्रह को यूरोपीय प्रक्षेपण सेवा प्रदाता एरियन स्पेस के लॉन्च वाहन एरियन 5 से लॉन्च किया जाएगा। आपको बता दें कि जी सैट थर्टी वन का इस्तेमाल V sat network, television, uplink, digital satellite, news gathering, D T H television सेवाओं के समर्थन के लिए किया जाएगा। आपको बता दें कि जी सैट थर्टी वन भारत का चालीसवां संचार उपग्रह है, ठीक है। तो भारत कहाँ से 6 फरवरी 2019 को अपने संचार उपग्रह जी सैट थर्टी वन लॉन्च करेगा? फ्रेंच गुयाना से। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, किसके द्वारा द फ्यूचर ऑफ रेल शीर्षक रिपोर्ट थर्टी तीस जनवरी 2019 को जारी की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी, ठीक है। देखिए दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की report the future of rail शीर्षक 30 जनवरी को जारी की गई थी। रिपोर्ट ऊर्जा और पर्यावरणीय निहितार्थ के परिप्रेक्ष्य में दुनिया भर में रेल के वर्तमान और भविष्य के महत्व का विश्लेषण ये करती है, ठीक है। आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी एक अंतर सरकारी संगठन है जो विश्वसनीय, सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा सुनिश्चित करने के लिए काम करती है, ठीक है। तो किसके द्वारा द फ्यूचर ऑफ रेल शीर्षक रिपोर्ट 30 जनवरी को जारी की गई? अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, तीसवां राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह 2019 को उद्घाटन कहाँ होगा ये? तो ये होगा दोस्तों, ये इसका उद्घाटन होगा नई दिल्ली में, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, 4 फरवरी को तीसवां राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह 2019 का उद्घाटन नई दिल्ली में होगा और इसमें सरकार और उद्योग से सड़क सुरक्षा में स्कूली बच्चों, गैर सरकारी संगठनों और हितधारक भाग लेंगे। आपको बता दें कि महात्मा गांधी के 150वीं जयंती के उपलक्ष्य पर एक मोटर कार रैली को भी हरी झंडी दिखाई गई है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, कहाँ पर काला घोड़ा कला महोत्सव का उद्घाटन किया गया? दोस्तों काला घोड़ा कला महोत्सव का उद्घाटन किया गया है मुंबई में, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, 2 फरवरी को मुंबई में काला घोड़ा कला महोत्सव का उद्घाटन किया गया। यह भारत की सबसे बड़ा मल्टी कल्चरल स्ट्रीट फेस्टिवल है और यह महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के मौके पर एक प्रदर्शनी की मेजबानी करेगा, ठीक है। और उत्सव का आयोजन काला घोड़ा एसोसिएशन द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। और इसका गठन 30 अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे को किया गया था, ठीक है। तो काला घोड़ा कला महोत्सव का उद्घाटन कहाँ पे होगा? ये होगा दोस्तों मुंबई में, ठीक है, ऑप्शन बी। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 27 जनवरी को यूनिसेफ इंडिया के साथ साझेदारी में जीवन संपर्क परियोजना की शुरुआत की है?
तो ये शुरुआत दोस्तों जीवन संपर्क परियोजना की शुरुआत की गई है ओडिशा, ठीक है, ओडिशा। देखिए दोस्तों, ओडिशा के जो सीएम है नवीन पटनायक ने 27 जनवरी को यूनिसेफ इंडिया के साथ साझेदारी में जीवन संपर्क परियोजना की शुरुआत की है। इस परियोजना का उद्देश्य है राज्य के विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों के बीच राज्य सरकार के विकास एवं कल्याणकारी पहलों को इनके बारे में जागरूकता पैदा करना और परियोजना के फोकस क्षेत्रों में समुदायों में कौशल विकास और उसको सशक्त करना शामिल किया जाएगा, ठीक है। तो ये ओडिशा के साथ, ठीक है। चलिए, ओडिशा के सीएम ने नवीन पटनायक ने इसकी शुरुआत की है। Africa centre for climate and sustainable development 29 जनवरी को कहाँ पर लॉन्च किया गया? तो ये किया गया रोम में, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, Africa centre for climate and sustainable development को 29 जनवरी को रोम में लॉन्च किया गया। सेंटर इटली और संयुक्त राष्ट्र की सरकार द्वारा स्थापित किया गया था। और दोस्तों आपको बता दें, केंद्रीय सतत विकास के लिए अभिनव समाधान विकसित करेगा और संयुक्त राष्ट्र के 2030 एजेंडे के लक्ष्यों को पूरा करेगा, ठीक है। आपको बता दें कि यह रोम में खाद्य और कृषि संगठन के मुख्यालय के पास स्थित है, ठीक है। तो खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? रोम में। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने एक फरवरी को लुप्त प्राय सिंध नदी की डॉल्फिन को अपने राज्य का जलीय जानवर घोषित किया है? किया है पंजाब ने, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, एक फरवरी को लुप्त प्राय सिंध नदी के डॉल्फिन को पंजाब राज्य का जलीय जानवर घोषित किया गया। और दोस्तों पंजाब में सिंधु नदी डॉल्फिन मुख्य रूप से सतलुज और ब्यास नदियों में पाई जाती है, ठीक है। और यह निर्णय पंजाब राज्य वन्यजीव बोर्ड द्वारा मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की अध्यक्षता में लिया गया। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, फरवरी को कौन ऑस्ट्रेलियाई महिला पीजीए टूर का कार्ड हासिल करने वाली पहली भारतीय बन गई हैं? तो ये बन गई है वाणी कपूर, ठीक है। एक फरवरी को गोल्फर वाणी कपूर ऑस्ट्रेलियाई महिला पीजीए टूर का कार्ड हासिल करने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। उन्होंने बरा बलारात गोल्फ क्लब में क्वालिफाइंग टूर्नामेंट में कार्ड हासिल अर्जित किया है और इस प्रतियोगिता में इक्यासी खिलाड़ियों ने भाग लिया, जिसमें शीर्ष बीस ऑस्ट्रेलियाई इसमें खेलने का मौका मिला है, ठीक है। तो वाणी कपूर, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं फटाफट लास्ट वीडियो का आंसर। राष्ट्रीय संग्रहालय संस्थान के लिए नए परिषद का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस शहर में किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर आप सभी ने दिया था, क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं दोस्तों। इसका करेक्ट आंसर था नोएडा, ठीक है, नोएडा में किया गया। अब देख ले दोस्तों आज का हमारा सवाल क्या, आज हमारा क्वेश्चन है, किसने एनसीसी के महानिदेशक का पद संभाला है? फटाफट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, ठीक है। यदि आप कल की वीडियो देखेंगे तो आपको आंसर पता होगा, नहीं देखें जस्ट यहाँ पे लोग जरूर देख लें, हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। वीडियो पसंद प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और शेयर जरूर करें, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point subscriber के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।